है दोस्तों स्वागत है एक और इंटेस्टिंग वीडियो में मेरे पास है लावा ब्लेज एक्स 5G और आज किसमें इसका चार्जिंग टेस्ट करने वाला हूं इस फोन में 5000 मिल्यों पर बैटरी देखने मलता है फोन 33 वाट के फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है बॉक् तो यहां पर चार्जर यहां पर चार्जर चार्जिंग के दौरन फोन हीट होता है कि नहीं तो मैं आपर तो यहांपर हमारा बैटरी चार्ज होए है तो यहांपर हमारा बैटरी चार्ज हुआ है कि ट्विंटी पॉइंट पर सेट जो है बैटरी चार्ज हुआ है टेपिरेचर को मेजरमेंट कर लेते हैं रूम टेमप्रेचर की बात करें तो अभी जो है 30.8 के आसपास फोन के टेमपरिची की बात करें 37.8 के आसपास फ्रंट और बैक यहां पर जो है है चलिए चिक करते हैं बैटर कितना चार्ज हुआ तो 30 मिनिट में यहां पार जो है 42 परसेंट बैटरी चार्ज हो गया है जो कि काफी अच्छी बात है बागी तेमपरेचर को मेजरमेंट करते हैं रूम ते बात करें तो स्टील यहां पर 30.8 आसपास फोन के बात करें तो फ् तो तरफ यहां पर जो हाँ है तो फ्रेंट की तरफ यहां पर जो है वही टेंपरेचर 37.8 के आसपास और बैट की बात करें तो बैटिर्ट की तरफ यहां पर 50.8 का भी जो है similar जो है 39.45 के आसपास और यहां पर जो है चार्जर के बात करें तो चार्जर यहां पर जो है 41.5 के आसपास चार्जर तेमपरेचर थोड़ा सा जाधा हुआ है वान अवर 30 मिनिट कंप्लीट हो गया है और बैटरी परसेंटेज की बात करें बैटरी चार्ज हुआ है बहुत जादा यहां पर चार्ज हो रहा है 33 वाट के चार्जर के आप से बात करें तो तो अब यहां पर जो है थंडा हो रहा है फोन 35.5 के आसपास और बैक की बात करें तो तो अब चार्जर भी यहां पर जो है थोड़ा ठंडा हो रहा है और एक चीज़ नोटिस किया 33 वाट चार्जर होने के बावजूद यहां पर जो है फोन थोड़ा फोड़ा हीट हो जा रहा है तो इस विससे फोन को फोन को सलो चारज करने के लिए है पूण को थोड़ा फोन चार्ज कर रहा हिना कर सकता तो आप इस फोन को चार्ज दोगे इस charger से तो यह फोन जल्दी चार्ज हो जाएगा बिकॉस यहां पर टेंपरेचर लो रहेगा फोन का तो यही कारण है बाकि देखते हैं फुल चार्ज कितने देर में होता है यहां पर फॉन हमारा फुली चार्ज हो गया आप मैं टेंपरेचर मेंजमेंट नहीं करूंगा क्योंकि बेसिकली यहां पर टेंपरेचर है वह नॉर्मल हो गया होगा फिर भी आपके लिए कर लेते हैं देखिए यहां पर 35 और बैक की बात करें 35.6 और यहां पर देख पाएं 52 मिनिट के आसपास लग जाता है क्योंकि यहां पर फोन थोड़ा हीट होता है जिस वर से यहां पर चार्जिंग थोड़ा अपने आपको इतना टाइम लगता है बढ़ना 33 वाट के चार्जर के साथ अधर फोन ज्यावन आवर 36 तो 7 मिनिट में जो है फोन को फुल चार्ज क लगा रहा है में भी सॉफ्टेर अबलेट आनेक बाद यह प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाए बाकि यहां पर चार्जिंग स्पीड जो है मुझे एवरेज लगा थोड़ा सा और अच्छा हो सकता था बाकि वन आवर 30 मिनिट के आसपास यह 94 पर से चार्ज हो जाता है तो पसंदा और इसे रिगार्डिंग और भी वीडियो बनाया है आई बैंप लिंक मिल जागा जाकर चेक कर सकते हैं बाकि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल एक मिलता है अब के साथ नेक्स्ट वीडियो में एक और ने कॉंटेंट के साथ तब तक लिए टाटा बाइ-बाइब के साथ